आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज हम वात और पित्त इन दोनों के शमन के लिए उपयोग में आने वाली एक महान औषधि की चर्चा करेंगे। महाबला कहते हैं। Sida rhombifolia malvaceae कुल का प्लांट है। सुंदर येलो फूल आप देख पा रहे होंगे साथियों। पूरा प्लांट औषधीय गुणों के लिए हम लोग उपयोग में लाते हैं। किस प्रकार से हमारे वात और पित्त से जुड़ी हुई गंभीर समस्याओं के समाधान के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं, आज हम जानेंगे। समय-समय पर आपसे प्राप्त कमेंट्स और आपकी क्वेरीज को ध्यान में रखते हुए आज इस विशेष उपयोगी प्लांट की चर्चा करना बेहद आवश्यक हो गया था। आईबीएस की समस्या हमारे लाइफस्टाइल से जुड़ी हुई समस्या है और किस प्रकार से हम आईबीएस के लिए इसको उपयोग में ला सकते हैं। आप इसके पूरे प्लांट का काढ़ा बनाकर शहद मिलाकर सेवन कीजिए, आईबीएस की समस्या ठीक हो जाती है। ये पित्त का जब शमन कर देता है तो धीरे-धीरे आईबीएस की समस्या भी ठीक हो जाती है। लीवर को रेमिडिएट करने में इसकी भूमिका होती है। डाइजेस्टिव complaints को ठीक करता है, डाइजेस्टिव disorders को ठीक करता है, ब्लड को प्यूरिफाई करने का कार्य करता है। इंडाइजेशन की समस्या के कारण धीरे-धीरे वात भी बढ़ जाता है और इंडाइजेशन की समस्या का जब निराकरण हो जाता है, हमारा डाइजेशन अच्छा हो जाता है, अग्निमांद की समस्या दूर हो जाती है, तो वात की समस्या भी स्वतः ही कम हो जाती है। तो वात और पित्त का जब रेगुलेशन हो जाता है, प्रॉपर कंट्रोल हो जाता है, तो आईबीएस की समस्या। साथियों, आर्थराइटिस की समस्या भी इसी से जुड़ी हुई समस्या है। वात और पित्त का जब बैलेंस हो जाता है तो आर्थराइटिस की समस्या भी ठीक हो जाती है। अगर दर्द भी हो रहा है तो इसके पत्र और फूल का पेस्ट बनाकर लगाना चाहिए और काढ़े का इसका सेवन करना चाहिए। अस्थमा की समस्या में हमारे लंग्स वीक पड़ जाते हैं, कफ निकल नहीं पाता है, उसके लिए भी आप इसके पूरे प्लांट का काढ़ा बनाकर सेवन कीजिए। मित्रों, ये प्लांट एफ्रोडिसिक प्रॉपर्टीज़ भी इसके अंदर होती है। वाजीकरण के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। साथियों, इसकी जो जड़ होती है, जड़ को आप दूध के साथ अगर सेवन करते हैं तो एफ्रोडिसिक का कार्य करता है और एक रसायन भी बन जाता है जो एंटी एजिंग के लिए, बुढ़ापे को दूर करने के लिए आप उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, अगर इसकी जड़ के साथ आप गोदंती भस्म का इस्तेमाल करते हैं तो वो श्लीपद में विशेष उपयोगी होता है। हृदय की दुर्बलता को दूर करने के लिए इसकी जड़ में आप makardhwaj मिलाकर सेवन कीजिए तो ये हृदय की दुर्बलता को दूर करने का कार्य करता है। और अगर आप इतना भी नहीं कर सकते तो सिंपल आप पूरे प्लांट का काढ़ा बनाकर सेवन कीजिए, धीरे-धीरे हृदय की दुर्बलता और श्लीपद में भी लाभदायक होता है। कारण ये होता है कि जब हम लंबे समय से पेन किलर, एनाल्जेसिक्स, एंटीबायोटिक्स का सेवन करते हैं तो हमें अच्छे और जल्दी थेराप्यूटिक बेनिफिट को प्राप्त करने के लिए हमें भस्म का उपयोग करना पड़ता है। अन्यथा अगर प्रारंभिक अवस्था है तो इसके क्वाथ से ही कंट्रोल हो जाती है, हृदय की दुर्बलता भी दूर हो जाती है और श्लीपद में फ़ायदा हो जाता है। काढ़ा पीते रहिए और स्किन की समस्याओं को दूर करने के लिए आप इसके पत्र का पेस्ट भी लगा दीजिए। मित्रों, हृदय की दुर्बलता की प्रारंभिक अवस्था अगर मैं कहूँ तो आप किस प्रकार से पहचान सकते हैं। आप देखेंगे कि कुछ व्यक्ति नॉर्मल अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करते हुए, इमोशंस के बातें करते हुए धीरे-धीरे उनसे आप नॉर्मल अगर बातचीत भी करते हैं तो वो इमोशनल होकर रोने लग जाते हैं। और इस प्रकार की जो प्रारंभिक अवस्था है इससे कहीं ना कहीं उनकी हृदय की दुर्बलता के बारे में हमें पता चलता है। उनके हार्ट बीट बढ़ जाता है, वो लोग घबरा जाते हैं, घर की छोटी-छोटी बातें उनको काफ़ी परेशान करती हैं और उनका इमोशनल कंट्रोल काफ़ी कम हो जाता है और जो कि हृदय की दुर्बलता को कहीं ना कहीं संकेत करता है। आप अपने हृदय को मजबूती देने के लिए इस प्रकार की औषधियों का उपयोग कीजिए। मित्रों, डायबिटीज़ के लिए विशेष उपयोगी है। ब्लड के अंदर लिपिड प्रोफाइल को चेक करने का कार्य करता है। इसके साथ साथ मित्रों क्या होता है कि जब हमारा लिपिड प्रोफाइल कंट्रोल हो जाता है, डायबिटीज़ कंट्रोल हो जाती है, तो न्यूरोमस्कुलर disorders भी अपने आप कंट्रोल में आ जाते हैं। कई बार क्या होता है साथियों, पार्किंसन disorders में हमारे हाथ कांपते हैं, हमारे पैर कांपते हैं, हमारी body की मोटिलिटी, body के चलने का जो फंक्शन है वो सब डिस्टर्ब हो जाता है। ऐसी अगर कंडीशन बन जाती है तो आप इसकी जड़ का सूंठ पाउडर मिलाकर काढ़ा पीजिए, धीरे-धीरे कंपन की शिकायत दूर हो जाती है, हार्मोन्स रेगुलेट हो जाते हैं और बार-बार होने वाला जो बुखार है वो भी ठीक हो जाता है। तो मैं कहूँ लीवर की समस्याएँ, hormone related disorders, digestive problems, brain related problems, हमारे रिप्रोडक्टिव सिस्टम रिलेटेड disorders सभी इससे ठीक होते हैं। स्किन प्रॉब्लम्स, ब्लड प्यूरिफिकेशन में इसकी अहम भूमिका भी होती है।
डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए आवश्यक है। हृदय की कमजोरी को दूर करते हुए बल देने का भी कार्य करता है। मैं कहूँ कि शरीर के वाइटल ऑर्गन्स को रेजुविनेट करते हुए शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने का साधारण और सरल उपाय इस महान औषधि में है। आप इसको जंगलों में, आप इसको रोड साइड, आप इसको कहीं भी देख सकते हैं, लेकिन फिर मेरा सबमिशन यही होगा, अच्छी प्राकृतिक अवस्था में लगी हुई औषधि का उपयोग करें। रोड साइड हैवी मेटल्स के पॉल्यूशन का खतरा होता है और अच्छे गुणों के लिए आप इसको लगा सकते हैं, या फिर खेतों में लगी हुई कंडीशन में अगर ये प्लांट मिल जाए तो उत्तम होता है, जहां पॉल्यूशन कम से कम हो। इस बात का आप ध्यान रखिए। मित्रों, एक सेफ्टी का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ज़्यादा मात्रा में लेने से अबॉर्शन का खतरा बढ़ जाता है। प्रेगनेंसी के समय इसका ज़्यादा मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए। इसका अबॉर्शन करने की प्रक्रिया इसकी होती है। स्मूथ मसल्स को रिलैक्स करने वाला होता है, पेट के खिंचाव को ठीक करने वाला होता है, लेकिन प्रेगनेंसी के समय अबॉर्शन का खतरा बढ़ जाता है इसके उपयोग करने से। ये सेफ्टी को आप अवश्य ध्यान रखेंगे। इसके औषधीय गुणों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ साझा करेंगे। आपकी अच्छे स्वास्थ्य की मंगल कामनाओं के साथ कल सुबह फिर साढ़े छः बजे एक नए प्लांट की चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।